So hey guys, finally Paytm Visa debit card आज हमें बाई पोस्ट डिलीवर्ड कर दिया गया है। सो, इस वीडियो में देखेंगे कि इस कार्ड का फर्स्ट लुक कैसा है, कैसे इस कार्ड को एक्टिवेट करना है, सारा डिटेल में कवर करेंगे। सो प्लीज इस वीडियो को जरूर जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। So let get straight to the video. So अगर आप इस कार्ड को अप्लाई करना चाहते हो तो हमने ऑलरेडी एक डिटेल में वीडियो बना दिया है कि कैसे आप इसे घर बैठे अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई करने का कितना चार्ज देना है, इसका एनुअल चार्ज कितना है। तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जाके पहले उसे चेकआउट करिए और अप्लाई करने का प्रोसेस देख लीजिए। चलिए अब हम लोग इसकी अनपैकिंग कर लेते हैं। सो ओके, ये रहा डेबिट कार्ड का पाउच। ये हमें डिलीवरी कुरियर के द्वारा रिसीव हुआ है। हमने ऑलरेडी इसे कट कर लिया है। अंदर में सिंपल सा एक पेज मिलेगा और इसी के अंदर आपका डेबिट कार्ड है और इसके सारे डिटेल्स यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। तो चलिए हम लोग पहले डेबिट कार्ड को थोड़े करीब से देखते हैं। तो ये रहा इसका फ्रेश लुक और ये फर्स्ट टाइम जो है पेटीएम ने इस तरीके का डेबिट कार्ड बनाया है। आप देख सकते हैं पेटीएम पेमेंट बैंक की ब्रांडिंग मिल जाएगी, वीज़ा डेबिट यहाँ पे मेंशन्ड है, एनएफसी का भी सपोर्ट है, मतलब आप कॉन्टैक्टलेस 5000 का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, चिप का भी सपोर्ट मिल जाएगा और आपका नाम यहाँ पे प्रिंट होकर आता है। तो बहुत ही neat and clean debit card है। कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लग रहा है। इसका जो भी कार्ड नंबर, सीवीवी और एक्सपायरी डेट होगा वो आपका यहाँ पे बैक साइड में मेंशन किया गया है। तो ये रहा इसका फर्स्ट लुक। अगर हम लोग प्रीवियस वाले से थोड़ा कंपेयर करके देखें तो ये रहा इसका रुपे डेबिट कार्ड जो आपको पहले मिलता था। तो उसमें क्या था कि नंबर जो है फ्रंट पेज पे ही रहता था। तो आप लोग कमेंट करके बताएं कि क्या आपको प्रीवियस वाला डिज़ाइन अच्छा लग रहा या नया वाला, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएगा। तो ये रहा Paytm payment bank Visa debit card का फर्स्ट लुक जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया है। अब चलिए हम लोग कुछ डिटेल्स देखते हैं। सबसे पहले इस कार्ड को एक्टिवेट कैसे करना है वो यहाँ पे बताया गया है। इसे एक्टिवेट करने का प्रोसेस थोड़ा अलग है, मैं आपको बता दूंगा, लेकिन उससे पहले कुछ डिटेल्स देख लीजिए। इसके डेली ट्रांजैक्शंस में लिमिट है, जैसे कि आप एक दिन में पच्चीस हजार रुपया ही एटीएम से कैश विड्रॉ कर सकते हैं। आप एक लाख रुपये का ही ऑनलाइन ट्रांजेक्शन एक दिन में कर सकते हैं। अगर आप पॉस ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं, यानी कि फिजिकल किसी शॉप में जाके स्वाइप करके करना चाहेंगे, तो उसमें भी एक लाख का लिमिट है और दस हज़ार ऑन टैप एंड पे यहाँ पे लिमिट दिया गया है। तो इस डेबिट कार्ड के जो भी लिमिट थे वो मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया है। यहाँ और भी कुछ डिटेल बताए गए हैं कि कार्ड को कैसे यहाँ पे एक्टिवेट करना है, ब्लॉक कैसे करना है, कैसे ट्रांजैक्शन लिमिट को सेट करना है। वैसे हम लोग वो ऐप में जाकर देख लेंगे। तो इस पेपर में और कुछ खास नहीं है और यहाँ पे जो भी एक्टिवेशन का प्रोसेस है वो यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा। अब चलिए हम लोग इस कार्ड को एक्टिवेट करते हैं। तो इसके लिए आप पेटीएम ऐप ओपन करेंगे, पेटीएम बैंक वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे, पासकोड डालकर यहाँ पे लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन हमने कर लिया है। यहाँ पे डेबिट कार्ड का एक डिजिटल फोटो होता है, इस फोटो में क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको तीसरे नंबर में ऑप्शन मिलेगा एक्टिवेट एटीएम कार्ड का, इस वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद यहाँ बताया गया है कि तीन स्टेप होंगे। आपके जो डेबिट कार्ड के पीछे साइड में क्यूआर कोड होता है उसे यहाँ पे स्कैन करना होता है। तो आप यहाँ पे एक्टिवेट एटीएम कार्ड में क्लिक करेंगे, आपका फ़ोन का कैमरा ओपन हो जाएगा और बैक साइड में जो यहाँ पे क्यूआर कोड है इसे यहाँ पे सेंटर में लेकर आएंगे सो that यहाँ पे ये स्कैन कर ले। जैसे ये स्कैन करेगा आपको पेटीएम पेमेंट बैंक का पासकोड डालना है। पासकोड हमने डाल दिया है। यहाँ पे आपका डिजिटल एटीएम कार्ड शो हो जाएगा। यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करेंगे। कंफर्म में क्लिक करने के बाद एटीएम कार्ड का पिन बनाएंगे सो that आप कभी भी एटीएम में पैसा निकालने जाए तो इसी पिन से आपका पैसा वहां पे विड्रॉ होगा। चलिए हम लोग पिन बना लेते हैं। फिर से एक बार उसी पिन को कंफर्म करेंगे। हमने यहाँ पे पिन कंफर्म कर लिया है। यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा और लिखा आ जाएगा एटीएम कार्ड एक्टिवेटेड सक्सेसफुल, यानी कि आपका कार्ड एक्टिवेट हो चुका है और अब आप इस कार्ड से कहीं भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले क्या है कि यहाँ पे आपको कुछ कुछ ट्रांजैक्शंस को इनेबल करना पड़ेगा, तभी जाके आप इसमें ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। जैसे कि सबसे पहले ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ये आपका पहले से ऑन है तो इसे आप ऑन छोड़ देंगे सो that आप किसी भी वेबसाइट अमेजोन फ्लिपकार्ट में शॉपिंग कर पाएं। इंटरनेशनल यूज यहाँ पे ऑफ है, तो अगर आपको इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करना होगा तो आपको इसे पहले ऑन करना होगा, तभी जाके कार्ड इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन में वर्क करेगा। टैप एंड पे भी यहाँ पे ऑफ है, इसे आप ऑन करेंगे तभी जाकर के आप जो इसमें एनएफसी का सपोर्ट है, कॉन्टैक्टलेस 5000 का ट्रांजैक्शन जिसमें होता है वो यहाँ पे कर पाएंगे। उसके बाद फिर यहाँ पे नीचे में आएंगे तो एटीएम विड्रॉल का लिमिट है, उसे आप चाहो तो चेंज भी कर सकते हो। मैक्सिमम 25,000 है और मिनिमम आप अपने हिसाब से यहाँ पे रख पाएंगे। नीचे में पॉस ट्रांजैक्शन के लिमिट को भी आप चेंज कर सकते हो, आप चाहो तो 1 लाख से कम भी कर सकते हो, तो आपको इसे कम और ज़्यादा करने का भी ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप सारे सेटिंग को एक बार देख लें, अपने हिसाब से सारे ट्रांजैक्शंस को सेलेक्ट कर लें। उसके बाद फिर यहाँ पे सेव चेंजेस में क्लिक करेंगे तो आपने जैसा यहाँ पे ट्रांजैक्शन सेट किया है उस तरीके से यह कार्ड यहाँ पे एक्टिवेट हो जाता है। तो अब आप इसे जो है एटीएम विड्रॉ पे यूज करिए, चाहे यहाँ पे आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए यूज करिए, ये आपका पूरा वर्क करेगा। सो डेफिनेटली अब आप इस कार्ड को कहीं भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज कार्ड का। आप इस मैनेज कार्ड वाले सेक्शन में क्लिक करके तीन चार ऑप्शंस को यहाँ पे देखेंगे। जैसे कि सबसे पहले है ब्लॉक कार्ड। अगर आपका कार्ड कहीं पे गुम हो जाता है, चोरी हो जाता है या कोई फ्रॉड ट्रांजैक्शन हो गया, तो अगर आपको कार्ड तुरंत ब्लॉक करना होगा तो आप यहाँ पे ब्लॉक कार्ड में क्लिक करेंगे, रीजन बताएंगे कार्ड लॉस्ट हो गया है, स्टॉलन है, कार्ड डैमेज है, अदर में क्लिक करके यहाँ पे कंफर्म में क्लिक करेंगे तो आप घर बैठे कार्ड को ब्लॉक कर सकते हैं। इन केस अगर आपको डेबिट कार्ड का पिन चेंज करना है तो चेंज पिन में क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप जो है पेटीएम पेमेंट बैंक का पासकोड डालकर यहाँ से फिर से पिन को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो अपने डेबिट कार्ड को भी आप जो है पेटीएम के ऐप से ही मैनेज कर सकते हैं। एक पॉइंट यहाँ पे छूट गया है, अगर आप कार्ड ब्लॉक करके नया मंगवाना चाहेंगे तो आपको फिर से यहाँ पे टू फिफ्टी रुपीज़ का चार्ज देना पड़ेगा।
तो सो that आप अपने डेबिट कार्ड को अच्छे से रखिए ताकि कहीं गुम वगैरह ना हो जाए। इन केस इमरजेंसी पड़े तो आपको ब्लॉक तो करना ही पड़ेगा, सो that आपको फिर से नया कार्ड इशू करके आ जाएगा, उसमें कार्ड का नंबर भी चेंज हो जाता है। तो ये रहा पेटीएम के नए वीज़ा डेबिट कार्ड का सारा डिटेल्स एंड फर्स्ट लुक। इस डेबिट कार्ड का सबसे बेस्ट फीचर बताना भूल गया। देखो आपके डेबिट कार्ड के बैक साइड में यहाँ पे क्यूआर कोड है। इस क्यूआर कोड के जरिए आप पैसा एक्सेप्ट कर सकते हैं। सो ये डेबिट कार्ड वाला अकाउंट इस मोबाइल में लॉगिन किया हुआ है और ये एक नॉर्मल पेटीएम अकाउंट है। तो मैं भी आपको लाइव डेमो दिखाता हूँ कैसे यहाँ पे आप पैसा एक्सेप्ट करेंगे। तो किसी भी बंदे को आप बोलिए कि आप अपना पेटीएम का क्यूआर कोड ओपन करेंगे और जस्ट आपके डेबिट कार्ड को यहाँ पे वो स्कैन करेगा तो यहाँ पे पैसा भेजने का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे एक बात आप ध्यान रखेंगे, पेटीएम वॉलेट लिखा हुआ है। अगर आप पेटीएम वॉलेट से पैसा भेजेंगे तो यहाँ पे भी आपके अकाउंट के वॉलेट में ही पैसा जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पे बैंक अकाउंट के जरिए भेजेंगे तो जिस डेबिट कार्ड को आपने स्कैन किया है उसके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर होगा। मैं आपको लाइव डेमो करके दिखाता हूँ। जैसे कि पेटीएम, मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए एक रुपया लिख देता हूँ और पे करूंगा पेटीएम वॉलेट से, ठीक है। यहाँ पे देखो पेटीएम वॉलेट है, तो जस्ट मैं इसे पे करके दिखाता हूँ। वॉलेट से मैं पे करता हूँ तो क्या है कि वॉलेट से पैसा यहाँ पे कट गया और यहाँ पे देखिए जो पैसा रिसीव्ड हुआ है वो यहाँ पे रिसीव्ड हुआ है आपके पेटीएम वॉलेट में। देखिए यहाँ पे पेटीएम वॉलेट में रिसीव हुआ। तो अगर कोई पर्सन पेटीएम वॉलेट से भेजेगा तो वो वॉलेट में ही रिसीव होगा। लेकिन मैं एक बार इसे फिर से देखो स्कैन करता हूँ और स्कैन करने के बाद इस बार पेटीएम वॉलेट नहीं सेलेक्ट करके कोई अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मैं चलो यहाँ पे छः रुपया लिख के बैंक अकाउंट से पे करूंगा तो सेकंड पर्सन के बैंक अकाउंट में ही पैसा क्रेडिट होगा। इसका भी लाइव में करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने पासकोड डाल दिया है, यहाँ पे जस्ट मैं कंफर्म पे क्लिक करूंगा। देखो यहाँ पे पैसा ट्रांसफर हो रहा है। तो जस्ट मैंने यहाँ पे पैसा ट्रांसफर किया, यहाँ पे रिसीव हुआ है और इस बार जो रिसीव हुआ होगा वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होगा। देखो यहाँ पे बैंक अकाउंट यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कि वो बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो गया। तो ये बहुत ही बेस्ट फीचर है कि आप अपने डेबिट कार्ड के बैक साइड में जो क्यूआर कोड है इसे स्कैन करवा के पैसा भी एक्सेप्ट कर सकते हैं। पेटीएम वॉलेट से कोई भेजेगा तो वॉलेट में ही जाएगा और अगर कोई बैंक अकाउंट सेलेक्ट करके भेजेगा तो आपके बैंक अकाउंट में ही पैसा क्रेडिट हो जाएगा।
सो I think so आपको सारा कुछ समझ आ गया होगा। तो अगर मेरी ओपिनियन मानो तो कार्ड अच्छा है, लुक वाइज भी काफ़ी अच्छा दिखता है, वीज़ा का भी सर्टिफिकेशन है तो काफ़ी अच्छा बात हो जाता है, इंटरनेशनल वर्ल्ड वाइड सपोर्ट मिल जाएगा। लेकिन मैंने प्रीवियस वीडियो में बोला और इसी वीडियो में फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर आपके पास ऑलरेडी वीज़ा कार्ड है, ऑलरेडी एनएफसी कार्ड है तो डेफिनेटली आपको ये कार्ड अप्लाई नहीं करना चाहिए। एक तरफ से देखा जाए तो इसका एनुअल चार्ज भी फिर आपको देना पड़ेगा, अप्लाई करने का भी चार्ज देना पड़ेगा, तो उस केस में मैं इस कार्ड का रिकमेंड नहीं करूंगा। लेकिन अगर आपके पास कोई भी वीजा कार्ड नहीं है तो डेफिनेटली आप इस कार्ड को ले सकते हैं, लुक में भी काफी अच्छा लगेगा और सारा ट्रांजेक्शन आप इस कार्ड से कर सकते हैं। तो ये था आज की वीडियो, और वीडियो जरा भी हेल्पफुल लगे प्लीज वीडियो को लाइक करेगा। इसी तरीके से इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई डाउट बचता तो कमेंट करना ना भूलें। पर्सनल कोई सेशन चाहिए तो आप हमें इंस्टा मैसेज करिए, विद इन ट्वेंटी फोर आवर की क्वेरी को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। सो मिलते हैं साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।